हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर फाइव प्रारंभिक आकारों को समझना प्रश्नावली पाँच पॉइंट छः से क्वेश्चन नंबर फोर सोल्व करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फोर लिखा है, माचिस की तिलियों की सहायता से त्रिभुज बनाने का प्रयत्न कीजिए, क्या आप निम्न से त्रिभुज बना सकते हैं? तो यहाँ कुछ पार्ट्स दिए गए हैं। ए पार्ट है तीन माचिस की तिलियाँ, बी चार माचिस की तिलियाँ, सी पार्ट है पाँच माचिस की तिलियाँ और डी पार्ट है छः माचिस की तिलियाँ। फिर आगे लिखा है कि प्रत्येक स्थिति में त्रिभुज के प्रकार का नाम बताइए। यदि आप त्रिभुज नहीं बना पाते तो उसके कारण के बारे में सोचिए। अब देखिए हमें ए पार्ट दिया है तीन माचिस की तिलियाँ, तो हमें ये देखना है कि क्या तीन माचिस की तिलियों से त्रिभुज संभव है। अगर तो त्रिभुज संभव है तो उसका प्रकार बताना है कि किस प्रकार की त्रिभुज बन रही है, और अगर त्रिभुज संभव नहीं है तो कारण बताना है कि त्रिभुज संभव क्यों नहीं है। तो देखिए मैंने ये तीन माचिस की तिलियाँ ली हैं, इससे त्रिभुज बनाने का प्रयास करेंगे। तो देखिए तीन माचिस की तिलियों से एक त्रिभुज बन रही है। अब उन्होंने कहा था अगर बन रही है तो उसका प्रकार बताओ। तो देखिए माचिस की तिलियों की जो लंबाई है वो बराबर है, तो यानी ये जो त्रिभुज बन रही है इसकी इन तीनों भुजाओं की लंबाई बराबर है। ठीक है, तो जिस त्रिभुज की तीनों भुजाओं की लंबाई बराबर होती है वो एक समबाहु त्रिभुज होती है। तो ये कौन सी त्रिभुज बन रही है? एक समबाहु त्रिभुज। तो ए पार्ट का आंसर देखिए, मैंने तीन माचिस की तीलियों से जो त्रिभुज बनाई थी उसकी आकृति यहाँ बना दी है। तो आंसर है कि हाँ, यह एक समबाहु त्रिभुज है। अब बी पार्ट देखिए, उन्होंने पूछा है कि क्या चार माचिस की तीलियों से त्रिभुज संभव है। तो देखिए मैंने ये चार माचिस की तीलियाँ ली, अब इनसे त्रिभुज बनाने का प्रयास करेंगे। अब देखिए मैंने इन चार माचिस की तिलियों से त्रिभुज बनाने का प्रयास किया है, पर इनसे त्रिभुज नहीं बन रही, क्योंकि ये देखिए दो माचिस की जो ये तिलियाँ हैं ये मिल नहीं रही हैं आपस में। अगर मैं इनको मिलाने की कोशिश करूँगी इन दोनों तिलियों को, तो ये जो दोनों तिलियाँ हैं इन दोनों तिलियों के ऊपर आ जाएंगी, इस तरह से आ जाएंगी ये, तो ये त्रिभुज नहीं बन रही है। और देखिए त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं का जोड़ तीसरी भुजा से अधिक होता है। ठीक है, अब मान लीजिए एक माचिस की तीली एक इकाई के बराबर है, इकाई कुछ भी हो सकती है, एक सेंटीमीटर दो सेंटीमीटर कुछ भी हो सकती है। ठीक है, मान लीजिए मैं ये दो भुजाएं ले रही हूँ, तो इन दो भुजाओं का जोड़ इस तीसरी भुजा से अधिक होना चाहिए। ठीक है, तो देखिए एक माचिस की तीली एक इकाई के बराबर है, तो एक और एक दो इकाई, और तीसरी भुजा ये भी किसके बराबर है, दो इकाई के बराबर है। तो यहाँ पर इन दो भुजाओं का जोड़ तीसरी भुजा से बड़ा नहीं आ रहा है, तीसरी भुजा के बराबर ही आ रहा है, तो इसलिए यहाँ पे त्रिभुज संभव नहीं है। तो बी पार्ट का आंसर है कि यह संभव नहीं है क्योंकि त्रिभुज की दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से अधिक होता है, परंतु यहाँ पर दो भुजाओं का जोड़ जो कि दो आया है वो तीसरी भुजा से बड़ा नहीं है, तीसरी भुजा दो है उसके बराबर आ रहा है, तीसरी भुजा से बड़ा नहीं है, तो इसलिए त्रिभुज संभव नहीं है। सी पार्ट देखिए, पांच माचिस की तिलियां।
तो देखिए मैंने पांच माचिस की तीलियाँ लिया, अब इनसे त्रिभुज बनाने का प्रयास करेंगे। तो देखिए पांच माचिस की तीलियों से त्रिभुज बन रही है। मैंने बनाने का प्रयास किया तो ये पांच माचिस की तीलियों से त्रिभुज बन रही है। अब बताना है कि त्रिभुज का प्रकार क्या है। तो अब अगर आप देखें ये जो त्रिभुज बन रही है इसकी ये वाली भुजा ये भी दो माचिस की तीलियों से बन रही है और ये वाली भुजा ये भी दो माचिस की तीलियों से बन रही है और माचिस की तीलियों की लंबाई समान है, यानी इस भुजा की लंबाई और इस भुजा की लंबाई बराबर है, जितनी ये भुजा है उतनी ही ये भुजा है। और जिस त्रिभुज की दो भुजाओं की लंबाई बराबर हो वो क्या होती है, एक समद्विबाहु त्रिभुज। तो ये एक समद्विबाहु त्रिभुज बन रही है। तो देखिए पांच माचिस की तीलियों से जो त्रिभुज की आकृति बनाई थी वो मैंने यहाँ बना दी है। अब देखिए हाँ यह एक समद्विबाहु त्रिभुज है कि पांच माचिस की तीलियों से एक त्रिभुज बन रही है और कैसी बन रही है, एक समद्विबाहु त्रिभुज बन रही है। डी पार्ट देखिए, अब पूछा है छः माचिस की तीलियाँ कि क्या छः माचिस की तीलियों से एक त्रिभुज संभव है। तो देखिए मैंने ये छः माचिस की तीलियाँ ली हैं, इनसे त्रिभुज बनाने का प्रयास करेंगे। तो देखिए छः माचिस की तीलियों से त्रिभुज बन रही है। अब त्रिभुज का प्रकार बताना है। तो देखिए त्रिभुज की जो ये भुजा है ये भी दो माचिस की तीलियों से बनी है, ये भुजा ये भी दो माचिस की तीलियों से बनी है और ये वाली भुजा भी दो माचिस की तीलियों से बनी है और माचिस की तीलियों की लंबाई समान है, यानी इन तीनों भुजाओं की लंबाई जो है समान है, जितनी ये है उतनी ही ये और उतनी ही ये है। इन तीनों भुजाओं की लंबाई जो है बराबर है। तो इसका मतलब ये कौन सी त्रिभुज है, ये एक समबाहु त्रिभुज है। समबाहु त्रिभुज में तीनों भुजाओं की लंबाई बराबर होती है। तो देखिए छः माचिस की तीलियों से मैंने त्रिभुज किस प्रकार की आकृति बनाई थी वो यहाँ बना दी है। तो छः माचिस की तीलियों से उन्होंने पूछा था त्रिभुज संभव है, तो हाँ संभव है। और उसका प्रकार क्या है कि यह एक समबाहु त्रिभुज है। तो ये था क्वेश्चन नंबर फोर। आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर फोर सोल्व करा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe. Thank you.